हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Rojgar with Ankur Sharma में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की जो हमारी वीडियो है ये हमारी किलोवाट आवर KWH जिसको हम बोलते हैं या फिर यूनिट बोलते हैं इलेक्ट्रिसिटी की टर्म्स में। तो दोस्तों, आज हम बताएंगे आपको कि यूनिट कैसे कैलकुलेट करते हैं, एक यूनिट हमारा बिजली कितने टाइम में खर्च हो जाएगी। और दूसरी बात हम ये बताएंगे आपको कि आपको अगर वोल्टेज और करंट पता है तो उससे आप किलोवाट आवर कैसे निकालेंगे, या फिर आपको वाट है, वाट से किलोवाट आवर कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो ये सारे कुछ टॉपिक्स आज हम इसमें कवर करेंगे। कई रिक्वेस्ट आई थी मेरे पास जिन लोगों ने बोला है कि पावर और एनर्जी में कैसे अंतर करते हैं, ठीक है, हमारा इलेक्ट्रिसिटी का बिल कैसे निकलता है, तो वो सारी चीज़ें इस पॉइंट्स में हम कवर कर लेंगे आज। तो वन बाय वन देखते हैं दोस्तों। सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं, जो भी मीटर आपका एनर्जी मीटर आपके घरों में लगा होता है, चाहे वो डिजिटल हो एनालॉग हो, कोई से भी टाइप का मीटर हो, ये आप देख सकते हैं यहाँ से। इसमें लिखा हुआ है दोस्तों KWH मीटर, ये देखिए इसमें लिखा हुआ है kilowatt hour meter, KWH ही बोलते हैं किलोवाट आवर, ठीक है। किलोवाट आवर को ही वन यूनिट बोला जाता है, one kilowatt hour equal to one unit, ठीक है। तो ये कौन सा मीटर है? KWH मीटर या फिर किलोवाट आवर मीटर। ये कितने वोल्ट पे काम करता है? 230 वोल्ट पे। कितने Ampere तक करंट ले सकता है? 20 से 40 Ampere. 50 हर्ट्ज इनपुट सप्लाई ले सक ये लेता है। और इसके अलावा अगर हम देखें तो यहाँ पे किलोवाट आवर जो लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है one two three four five point six kilowatt hour, मतलब बारह हज़ार तीन सौ पैंतालीस किलोवाट आवर इससे यूज़ किया जा चुका है इस मीटर के द्वारा। तो इसका ये क्युमुलेटिव रीडिंग है, इसकी टोटल रीडिंग अभी तक की। और दोस्तों हम लोग पहले देख लेते हैं किलोवाट आवर कैसे कैलकुलेट करते हैं, क्या होता है किलोवाट आवर। तो बेसिकली हम जो वन यूनिट की अगर बात करते हैं तो वन यूनिट इक्वल टू क्या होता है? वन किलोवाट आवर ही होता है, ठीक है। One unit equal to one kilowatt hour. अब दोस्तों इसकी इसमें अगर हम बात करें वन किलोवाट आवर के कि इसको कैसे कैलकुलेट किया जाता है, यूनिट ऑफ एनर्जी बोलते हैं इसको, ठीक है। किलोवाट आवर मतलब ये एक एनर्जी की यूनिट है। हमारे पास पावर जो है, देखिए जैसे अगर मैं फ़ैन की बात करूं तो फ़ैन के लिए आप क्या बोलते हैं, पचास वाट का फ़ैन है, ठीक है, या फिर हमारा सिक्सटी वाट का फ़ैन है, या फिर हमारा सेवेंटी वाट का फ़ैन है। तो इसका मतलब पावर रेटिंग्स तो हमें पता है। अगर हमारा बल्ब है कोई तो उसके लिए भी आप ऐसे ही बोलेंगे हमारा पचास वाट का बल्ब है या हमारा सौ वाट का बल्ब है। तो इसका मतलब पावर तो हमें सारे इक्विपमेंट्स की पता होती है, जैसे फ्रिज है, एसी है, सबकी एक अपनी पावर होती है। तो उसके हिसाब से हम अपना Electricity Bill कैलकुलेट कैसे करें वो देख लेते हैं। दोस्तों अगर हमारे पास टोटल रनिंग लोड जो है वो हमारा 800 वाट है, ठीक है। सपोज हमारा चाहे वो फ़ैन हो, एसी हो, कूलर हो, वट एवर इज़ देयर, ठीक है। एसी का तो लोड थोड़ा हाई होगा, लेकिन छोटे छोटे इक्विपमेंट्स आप मान सकते हो, जैसे कि फ़ैन हो गया, बल्ब हो गया, और, और कोई छोटे मोटे इक्विपमेंट्स ले लिया, टेलीविज़न हो गया, इस तरीके की चीज़ें होगी। तो ये सब चीज़ों को मिला के हमारा 800 वाट का अगर लोड है, ठीक है, तो अगर हम एक घंटे के लिए कैलकुलेट करते हैं, ये हो गया हमारा वाट।
तो अगर हम एक घंटा लेके टाइम कैलकुलेट करते हैं तो हमारा जो किलो watt hour होता है, एनर्जी का जो फॉर्मूला है energy equal to power multiplied by time. मतलब जो हमें एनर्जी कैलकुलेट करनी है उसके लिए पावर में हम टाइम से मल्टीप्लाई करेंगे। तो एनर्जी हमारी यहाँ से कैलकुलेट करनी है, पावर कितनी थी हमारी 800 वाट और आवर कितना है वन, तो मतलब ये हमारा 800 watt hour हो गया, ठीक है, watt hour, क्योंकि वाट तो था ही और आवर की मल्टीप्लाई कर दी। तो अगर हम इसको या तो बोल लें eight hour eight hundred watt hour, या फिर बोल लें eight hundred by thousand kilo watt hour, तो ये कितना हो जाएगा zero point eight kilo watt hour, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारे इस तरीके से हम किलो watt hour निकाल सकते हैं, मतलब कि ज़ीरो पॉइंट एट यूनिट हमारी एक घंटे में ख़त्म हो जा रही है, समझ रहे हैं आप। ज़ीरो पॉइंट एट यूनिट हमारी एक घंटे में ख़त्म हो जा रही है इस तरीके से। अगर हम 800 वाट पर आवर यूज़ कर रहे हैं, 800 वाट का हमारा घर का लोड अगर कंटिन्यू चल रहा है, तो उस केस में हमारे घर में एक घंटे के अंदर कितना पावर ख़त्म हो रही है, कितनी एनर्जी ख़त्म हो रही है, एक किलो watt hour से कम, zero point eight kilo watt hour, ठीक है। अब हमें मान लो कि हमें ये पता करना है कि एक यूनिट में हम कितना टाइम तक काम चला सकते हैं। मान लीजिए हमारे घर का जो लोड है वो हंड्रेड what है, ठीक है। अब हंड्रेड what के लोड पे हमें एक यूनिट खर्च करने में कितना टाइम तक हम अपने इक्विपमेंट्स को चला सकते हैं। तो दोस्तों एक किलो watt hour में एक हज़ार watt hour होते हैं, तो एक हज़ार watt hour को आप क्या करेंगे, एक हज़ार सौ से मल्टीप्लाई कर, वो डिवाइड कर देंगे, सौ से डिवाइड करेंगे तो आपका आएगा ये टेन आवर, ठीक है। एक हज़ार watt hour divided by hundred, तो ये आ गया टेन आवर। तो टेन आवर्स में आप इसको ख़त्म कर पाएंगे। ऐसे ही मैं दूसरा एग्जाम्पल अगर कोई ले लेता हूँ, तो दूसरे एग्जाम्पल में मान लीजिए कि हमारा बीस वाट का लोड है या दो सौ वाट का लोड है। ये दो सौ वाट का लोड से अगर हम देखेंगे तो एक हज़ार डिवाइडेड बाई दो सौ वाट, तो ये दो सौ से काटेंगे तो इसको पाँच आ जाएगा, मतलब कि यहाँ पे आ गया फाइव आवर्स, पाँच घंटे तक हमारा ये लोड चल पाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम कैलकुलेट कर सकते हैं कि हमारा एक यूनिट खर्च करने में कितना टाइम लगेगा। तो ये हमारा किस पे डिपेंड कर रहा है मेनली, ये हमारे लोड पे डिपेंड कर रहा है कि किस रेटिंग का हमने लोड उसमें अपना चला रखा है, ठीक है। दूसरी बात, हमारा जो बिल कैलकुलेट होता है वो भी इसी यूनिट पे कैलकुलेट होता है। दोस्तों क्या होता है कि बेसिकली हमारा एनर्जी मीटर एक इंटीग्रेटर, देखिए एनर्जी मीटर मैं लिख लेता हूँ, हमारा जो एनर्जी मीटर है ये इंटीग्रेटेड डिवाइस है, ठीक है। इंटीग्रेटेड डिवाइस का मतलब है कि वो क्या करता है, हर रोज़ के बिल को ऐड करता जाता है, पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरा दिन, चौथा दिन, पांचवा दिन, ऐसे कर करके पूरे महीने की यूनिट कैलकुलेट करता रहता है। अब मान लीजिए हमारे पूरे महीने की यूनिट हुई थर्टी यूनिट, ठीक है, फॉर एग्जांपल। तो दोस्तों थर्टी यूनिट अगर हमारी हुई बिल की, तो उसमें हमारा बिल का चार्ज होता है अप्रॉक्स, गांव में होगा तो साढ़े तीन यूनिट हो सकता है, साढ़े तीन रुपीज़, और शहर में होगा तो आठ रुपये पर यूनिट तक जा सकता है, और इंडस्ट्रियल एरिया में होगा तो भी हाई रेट जाते हैं। तो इस तरीके से अगर हम एट से कैलकुलेट करें तो एट की थर्टी मल्टीप्लाई करेंगे, टू फोर्टी कितना हो गए, टू फोर्टी रुपीज़ हो गए, क्योंकि एक यूनिट का रेट कितना आठ रुपये, तो तीस यूनिट का रेट कितना होगा दो सौ चालीस रुपये, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा बिल कैलकुलेट होता है। अगर हमारे पास नंबर ऑफ़ यूनिट है, मान लीजिए यहाँ पे तीस थी और आठ से हमने गुणा कर दिया आठ रुपये पर यूनिट का रेट से, तो ये हो गया दो सौ चालीस रुपये। दो सौ चालीस रुपये हमें इसके लिए पे करना पड़ेगा, ठीक है। Electricity Bill हमारा हो गया दो सौ चालीस रुपये। इस तरीके से दोस्तों हम निकाल सकते हैं। तो आपको कोई डाउट रह गया हो इसमें, जैसे कि पावर में और एनर्जी में क्या अंतर है, कैसे हम इसको निकाल सकते हैं एक दूसरे से। ऐसे ही करंट के लिए अगर हम देखें दोस्तों, तो अगर हमारे पास करंट है, मान लीजिए पाँच Ampere का करंट है, वोल्टेज हमारा टू थर्टी स्टैंडर्ड होता है, सिंगल फेज सप्लाई, और P equal to होता है हमारा वी आई कॉस फाई। तो V I cos phi power factor हमें दिया होगा उसमें पॉइंट एट पावर फैक्टर ले लेते हैं, तो five into two thirty into में ज़ीरो पॉइंट एट ऐसे करके यहाँ से कैलकुलेट कर लेंगे, यहाँ से पावर निकल जाएगी। पावर निकलने के बाद क्या करेंगे हम, पावर में अगर हमारा किलोवाट आवर निकालना है एनर्जी, तो टाइम से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, तो यहाँ से मल्टीप्लाई कर लेंगे, जितनी भी पावर आएगी उसमें कितने घंटे का हमारा टाइम है वो हम मल्टीप्लाई कर लेंगे, इससे हमारी टोटल एनर्जी निकल जाएगी जो कि हमारी यूनिट्स होंगी किलोवाट आवर में। तो दोस्तों इस तरीके से हम यूनिट कैलकुलेट कर सकते हैं, उसमें हम जो भी यूनिट का रेट है उससे मल्टीप्लाई कर दें तो हमारा Electricity Bill यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। आपको कोई दिक्कत है अभी भी तो इसमें आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। बाकी आप वीडियो को ज़रूर लाइक करना और शेयर ज़रूर कर देना अपने दोस्तों के पास जिनको भी ऐसी वीडियोज़ की ज़रूरत है, और चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए अगर पहली बार आए तो। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.